Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो video लेकर आ रहा हूं, देखिए बात करेंगे हिडन Stocks की, जिनको जब तक वो भागते नहीं, जब तक उनमें रैली नहीं आती तब तक कोई नहीं जानता, क्योंकि वो छुपे हुए स्टॉक होते हैं और लाइमलाइट में लाइमलाइट में नहीं होते हैं। लेकिन जब आप कहानी को समझोगे, स्टोरी को समझोगे, तो आप खुद ऐसे Stocks को निकाल के अपने सामने रख दोगे और फिर कहोगे वाह मजा आ गया। लेकिन यहां पे, यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है रिस्क मैनेजमेंट का। देखिए Stocks तो आपने निकाल दिए, लेकिन अब, अब, अब क्या उनको कब पिक करना है, आप कब देख रहे हो उन Stocks को? हाई प्रोबेबिलिटी जोन में, हाई मोमेंटम जोन में। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, लो रिस्क, हाई प्रोबेबिलिटी और high momentum. Always think from the perspective of probability. Always think कि भाई उसमें मोमेंटम है कि नहीं है। ऑलवेज थिंक रिस्क कम होना चाहिए। मतलब अगर रिस्क यानी कि जो लॉस अमाउंट है, जो आपने पहले ही लॉस को डिफाइन कर लिया, वो आपके अफोर्डेबल ब्रैकेट में है तभी जाना है, अदरवाइज दूर, राम राम जी, समझ रहे हो? तो चलिए समझते हैं डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। अब एक और इंपॉर्टेंट बात, देखिए Stocks के video हम आपके लिए बहुत सारे लेके आते हैं, लेकिन हम बार-बार आपको कहते हैं कि इन Stocks को रिकमेंडेशन या टिप्स की तरह ना देखें, क्योंकि यहां जो आपको बताया जा रहा है वो रिकमेंडेशन और टिप्स से कहीं ज्यादा। अगर आप रेगुलर व्यूअर हैं तो कमेंट के थ्रू जरूर बताइए, बिल्कुल बिना किसी, मैं कहूंगा बिना किसी स्वार्थ के आपको चीजें बिल्कुल शेयर की जा रही है, क्योंकि इसको हम ना एंजॉय करते हैं। ये जो आपके सामने चीजें, जो लर्निंग आपके सामने शेयर करते हैं, उसको आपको ऐसा लगता होगा कि ये बिना किसी स्वार्थ के, लेकिन इसमें हमारा जो स्वार्थ छुपा हुआ है, रेगुलर बेसिस पे हम खुद चीजें सीखते हैं और आपके लिए जब video लेके आते हैं तो बहुत सारी चीजें हमें भी सीखने को मिलती है, बहुत सारी, मतलब ढेर सारी। कहीं ना कहीं इन वीडियोस के माध्यम से हम अटैच हैं और आपके लिए जब video क्रिएट करते हैं तो डेफिनेटली लर्निंग आपकी तो होती ही होती है और हम भी जुड़े रहते हैं आपके थ्रू और आपके साथ भी और लर्निंग के साथ भी। हमें भी नई नई चीजें सीखने को मिलती है और सीखते भी हैं। तो इसलिए मैं आपको यही कहूंगा, टिप्स या रिकमेंडेशन की तरह मत लीजिए इस मेहनत को। इस मेहनत का फायदा आप उठाइए। हमें तो मिल ही रही रहा है फायदा, हमें तो लर्निंग हो ही रही है, लेकिन आप भी यहां पे सीखते रहिए। आप देख सकते हो जब से चैनल यहां पे स्टार्ट हुआ किस तरीके से इवॉल्व हुआ, कहां से कहां तक पहुंचा, और लर्निंग मेन Focus जो हमने यहां पे रखा है, आपने देखा होगा इन बिटवीन धीरे धीरे चीजें लर्निंग के ऊपर मेजर Focus है, क्योंकि लर्निंग से ही भला है।
लर्निंग से ही भला है, टिप्स या रिकमेंडेशन से वो भला आपको देखने को नहीं मिलेगा। सोम डिस्टिलरी की आज बात करेंगे। सोम डिस्टिलरी का स्टॉक जो है आपके सामने पता है क्यों आया? इसका मेन कारण है एक कमेंट। एक यूजर का कमेंट आया था कि सोम डिस्टिलरी बिल्कुल मंथली टाइम फ्रेम पे, और ये बहुत ही बेहतरीन, क्योंकि हमारा इसका जो एस्टिमेटेड एरिया है वो एरिया ये जो ब्लू कैंडल है इसकी रेंज है ये 110 से 115 वाली। ये जो ब्लू कैंडल दिख रही है ना आपको, ये अब आपको हो गया क्योंकि यहीं से फॉल स्टार्ट हुआ था बड़ा, तो ये ब्लू कैंडल हमारे फोकस में है। और आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये वीडियो आपके लिए अब आ रही है, जी नहीं, आपके लिए ये वीडियो ऑलरेडी सोम डिस्टिलरी, ये देख रहे हो, ये ये जब मंथली का ये जॉइंट का फॉर्मेशन हुआ था इतनी बड़ी कैंडल के बाद, जब ये, ये कैंडल बनी थी और ये एरिया पार हुआ था 65 का, यानी कि ये जून महीने में ही आपके सामने वीडियो प्रस्तुत हमने कर दिया था। क्या कारण था? ये जो मंथली का जो ये कैंडल देख रहे हो ना आप, ये कैंडल कैसा कैंडल है? ये कैंडल है बिना बॉडी का कैंडल, लंबी लंबी शेडो का कैंडल, समझ रहे हो इस पार्ट को? तो मतलब ये कैंडल जैसी पार हुआ, हमें एक लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी अगर मंथली के हिसाब से देखा जाए तो डीप डीप ये और टारगेट। अब ये टारगेट आपको हो गया, अरे टारगेट ये क्यों लिया गया है? क्योंकि फॉल स्टार्ट यहीं से हुआ है। तो ये एरिया क्या हो गया? एरिया ऑफ इंटरेस्ट। किसके लिए? स्मार्ट मनी के लिए। स्मार्ट मनी क्या है? मोटा पैसा। अगर आप देखोगे इसके बारे में, हमने इस वॉल्यूम को देखिए, इस वॉल्यूम को देखिए, इस वॉल्यूम को देखिए, ये कोई अगर इसको खरीद रहा है तो ऐसा नहीं कि 30-40 रुपए के हिसाब से अगर उसको, अगर आप यहाँ पे और इन दोनों बाइंग का जोन देखो तो ये 40 से 50, ये देखिए, ये वाला जोन देखिए, ये वाला जोन देखिए, ये वाला जोन देखिए, तीनों बार देखिए वॉल्यूम बढ़ा इसके पीक के आसपास, फिर वॉल्यूम इसके पीक के, ये देखिए इसके एरिया, फिर से वॉल्यूम, मतलब डिमांड एक जोन क्रिएट किया गया है, एक डिमांड जोन। और अब जैसे जैसे देखिए आपको समझ आ जाएगा, लेकिन, लेकिन जब जब आपको समझ आ रहा है कि कुछ यहाँ पे हरकत हो रही है तो इसका यह मतलब नहीं, तब उनको भी समझ आ जाएगा कि आप समझ तो चुके हो, लेकिन समझने के बाद आप एक्शन लेने लग रहे हो। मतलब अगर आप बड़े प्लेयर हो, आप किसी स्टॉक में किसी बड़े दूसरे बड़े प्लेयर की चाल को समझ गए हो ये वॉल्यूम के माध्यम से, और आप खुद यहाँ पे एक्शन लेने लग गए उसी हिसाब से कि हाँ बड़ा प्लेयर कुछ तो गड़बड़ कर रहा है, तो मतलब उसको जरूर समझ में आ जाएगा कि मेरे अलावा कोई और मोटी पार्टी यहाँ पे एक्शन लेने लग गया है। तो वो क्या करेगा, उसको जो यहाँ नीचे खरीदना है वो कोशिश करेगा ऊपर ही खरीदे, और इसीलिए वो प्राइस जो आप देखते हो वो अचानक रैली होता है, क्योंकि दूसरे को समझ में आ गया कि पहला वाला क्या समझ रहा था और पहले वाले को समझ में आ गया, अब दोनों को समझ आ गया तो फिर, फिर रुकने का नाम नहीं। फिर ये जो टारगेट्स होते हैं ना, ये भी छोटे पड़ जाते हैं कई बार अगर मैं बात करूं तो, फिर ये भागता रहता है, भागता रहता है, फिर आप कहोगे ये रुक ही नहीं रहा। यही कारण होता है, ये जो, जो साइकोलॉजी है यही कारण है, समझ रहे हो कि पहले को समझ में आ गया कि दूसरा क्या कर रहा है और दूसरे को समझ में आ गया कि कोई और भी यहाँ पे इंटरेस्टेड है, ये समझ लीजिए। तो यही स्मार्ट मनी का बिल्कुल ऑर्डर फ्लो है, यही स्मार्ट मनी का साइकोलॉजी फैक्टर है। तो एसडीबीएल क्या ये टारगेट को पूरा कर पाएगा? लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग चीज आपको और दिखाऊंगा छोटे टाइम फ्रेम पे। देखिए मैंने आपको बार बार यहाँ पे ये जो कारण था ना, यहाँ पे अगर पुराना वीडियो अगर आप देखोगे तो ज्यादा पुराना नहीं है, ये जून दो का वीडियो है। यहाँ पे क्लियर कट आपको डिटेल में जब हम मंथली चार्ट को फोकस कर रहे थे तो यही प्राइस एक्शन, यही आरएसआई के ऊपर फोकस किया गया था। फिर वीकली चार्ट के ऊपर आप देखिए, वीकली चार्ट का ये लेवल देख सकते हो, बिल्कुल इंपॉर्टेंट लेवल, तो इसीलिए फोकस किया गया था इसके ऊपर। आपको यही कहूंगा कि इस वीडियो को यहीं पे रोकिए, ये जून की वीडियो देखिए, आपको बहुत कुछ समझ में आएगा। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए अब आप देख रहे होंगे ना ये आरएसआई, मैं आरएसआई क्यों आपके सामने लेके आया हूं, कहां पे हम हैं? सुपर मोमेंटम एरिया। कहां पे हम हैं? लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी मंथली के टाइम फ्रेम पे। कहां पे हम हैं? हाई प्रोबेबिलिटी एरिया। बस सुपर मोमेंटम, हाई प्रोबेबिलिटी, देखिए मोमेंटम है, प्रोबेबिलिटी है और रिस्क कम है। अगर मान लो आपने यहां पे पैंसठ पे एंट्री लिया हुआ था, डीप स्टॉप लॉस ऑफ 55, अब आप कहोगे यार पैंसठ फिफ्टी फाइव दस रुपए का रिस्क, और अगर ये चला जाता है 110 के आसपास तो आप कहोगे दस रुपए के रिस्क में मुझे अगर एक सौ, एक सौ दस, एक सौ पांच मान के चलते हैं, पांच और कम कर लेते हैं, हमारी कैलकुलेशन चाहे इजी हो जाए। आप कहोगे यार तो दस रुपए का रिस्क, चालीस रुपए का गेन, वन इस टू फोर का रिवॉर्ड रिस्क रेशियो, अमेजिंग। आप देखिए, चलिए छोटे टाइम फ्रेम पे चलते हैं, वीकली को देखते हैं। वीकली पे जब भी हम आपको कहते हैं कि करेक्शन आ रही है, अगर करेक्शन आ रही है तो जरा करेक्शन को समझिए। आपको अगर ये कहीं पे भी इस तरीके से दिख जाए कि भाई करेक्शन, हम बार बार आपको कहते हैं टू हंड्रेड एस एम ए बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करता है, और उससे पहले आपको एक डिटेल समझाई गई थी, ये वाले लेवल देखिए, आपका पिछला पीक एरिया क्या काम कर रहा है, देखिए स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन की तरह एक्ट कर रहा है। अब तो रैली स्टार्ट। अब चलते हैं डेली टाइम फ्रेम में, कुछ और समझते हैं। देखिए अब डेली टाइम फ्रेम में अगर आप इसको देखो तो डेली टाइम फ्रेम पे 200 एसएमए का करेक्शन देखिए चौवालीस से इसको इस लेवल पे ले गया, और जून की सीरीज में तो यहां पे गया था देखिए सेवेंटी सिक्सटी सेवन के लेवल पे, यहां जून दो के आसपास का ये price action, correction, rally, correction. अब आप ध्यान से देखिए, अभी देखिए दो दिन का अपर सर्किट, भाई आप तो ये हाथ ही नहीं देखिए, अपर सर्किट चलते जा रहा है, तो टारगेट क्या अचीव कर पाएगा। लेकिन अब एक और बात करते हैं, देखिए टारगेट अचीव करेगा या नहीं करेगा, लेकिन इसको हम ट्रेल कर सकते हैं। मतलब जब आपको प्रॉफिट लॉक करना है तो क्या करोगे, ट्रेल। कैसे ट्रेल, देखिए last joint, last joint, last joint, धीरे धीरे ऊपर जाएगा, आपका ट्रेलिंग होती रहेगी, और ऊपर जाएगा अगला जॉइंट आएगा वहां पे ट्रेल। तो आपने जॉइंट्स के हिसाब से यानी कि इन लोज के हिसाब से आपने ट्रेलिंग करते रहे। तो एसडीबीएल को समझ जरूर गए होंगे जो आपने कमेंट किया था, और ये हमने एसडीबीएल आपके सामने रखा। यही नहीं, इंसेक्टिसाइड्स को देखिए, वाह अब इंसेक्टिसाइड इंडिया क्यों था? मंथली का फोकस एरिया, इसीलिए। अब हमारा जो टारगेट एरिया 950 970 का वो पूरा हो चुका है। अभी जो रैली चल रही है वो एडवांस, मैं वो कहूंगा बोनस एरिया है वो। अब वो rally bonus area, target easily पहला टारगेट हिट। अब क्या एक्सपेक्टेशन होगी, यहाँ पे कंसोलिडेशन दिखे, अच्छा सा करेक्शन दिखे या पुल बैक दिखे, और तब तक अब जो आपका बोनस एरिया है अब उसको क्या करते रहना है, ट्रेलिंग। वाइंड अप करता हूं वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और साथ में प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट करते रहिए। प्रैक्टिस, प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपको हम बड़े टाइम फ्रेम की करेक्शंस को समझाते हैं कि छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से एग्जीक्यूट कीजिए, आप इंट्राडे में भी इसी चीज को एंजॉय कर सकते हो। ये 200 एसएमए का जो रूल हमने आपके सामने सेट किया है, ये ऐसा नहीं कि बड़े टाइम फ्रेम पे ही लगता है। आप ये देखिए इंट्राडे टाइम फ्रेम पे भी हम इसको अच्छा खासा एंजॉय करते हैं, लेकिन हाँ यहाँ पे क्योंकि इंट्राडे प्लेटफॉर्म है तो इसीलिए यहाँ पे टारगेट छोटे छोटे। वाइंड अप करता हूं वीडियो को, आप फिर से कहूंगा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और इस अंडररेटेड चैनल को आगे पहुंचाइए ताकि बहुत सारे लोग यहां पे सीख पाए। Thank you, thank you for watching the video.